कुरोना वाइरस एक ऐसा जानलेवा वाइरस जो चोर की तरह हमारे शरीर में घुसकर हमें बिमार करता है यहां तक कि हमारी जान भी ले लेता है कुरोना की चपेट में आने वाले बहुत से लोग इसकी गीमत अपनी जान गवा कर ही चुकाते हैं साल 2019 में चीन के वहान शेहर से निकला ये वैरस देखते ही देखते पुरी दुनिया को अपने चपेट में ले लिया क्या अमेरिका, क्या ब्रिटेन, भारत सहीं दुनिया के सभी ताकतवर देश इस वैरस के सामने घुटने टेक दिये थे और ये वायरस पूरी दुनिया में मौत का तांडव कर रहा था इसकी वज़ा से दुनिया की अर्थववस्था धारा शाही हो गई कई लोग बेरोजगार हो गए और कईयों ने तो लॉकडाउन की वज़ा से जिन्दगी से हार मान लिया और आत्म हत्या भी किया तो कईयों को साइकाट्रिस्ट की जरुद भी पड़ी खैर धीरे धीरे करोना का प्रकोप तो कम हुआ लेकिन गाहे बगाहे कई बार और बार बार इस वायरस में लोगों को डराया और लोगों की जान भी ली कोरोना की रोक थाम के लिए भारत में तो बूस्टर डोस भी लगने शुरू हो गए और अब भारत में तो कोरोना से बहुत ही राहत है लेकिन चीन में एक बार फिर से इस वायरस ने दस तक दे दी है निउस एजनसी रैटर्स के मताबिक 25 नवंबर को जारी आंकडों के मताबिक चीन में एक बार फिर 24 घंटों में रेकॉर्ड 32,943 मौमले सामने आये हैं चीन में लगतार दूसरे दिन कोवीट के मौमले 30,000 से भी जादा आये हैं वहीं एक दिन पहले कोरोना के 31,444 केस दर्ज किये गए थे यानि कल के तुलना में आज 1,287 दोग जादा पॉजिटिव हो गए हैं आपको बता दी हैं कि चीन में लंबे समय से जीरो कोवीट पॉलिसी लागू होने के बाद भी कुरोना पर अंकुष नहीं लग पा रहा है और इसके मौमले बढ़ते जा रहे हैं खास कर जब चीन में सर्दी का मौसम आता है तो केसो की संख्या में बहुत्री हो जाती है और इस बार भी कुछ ऐसा ही होता दिख रहा है हलाकि बढ़ते मौमलों को देख बीजिंग समेत कई शेहरों में कम्यूनिटी लॉकडाउन लगा दिया गया है वैसे 21 नवंबर को बीजिंग में 6 महीने बाद कोविट से पहली मौत होने पर पहले ही कई जिलों में कुछ प्रतिबंध लागू कर दिये गए हैं इन प्रतिबंधों के तहत दुकाने, स्कूल और रेस्त्रां बंद कर दिये गए हैं नेशनल हेल्थ कमिशन ने गुरुवार को आखड़े जारी कर बताया था कि चीन में 24 घंटे में 30,444 केस दर्ज किये गए थे हलाकि चीन में अगर वैक्सिनेशन की बात की जाए तो करीब 93 फिस्दी लोगों के वैक्सीन लग चुकी है लेकिन हैरानी के बात ये है कि करीब पूरी आबादी को वैक्सीन के डोज लगने के बाद भी करोना के केसों में तेजी आ रही है इन बढ़ते मौमलों को देखते हुए प्रशासन ने लोगों को उनके फ्लैटों तक सिमित करते हुए विशाल, अपार्टमेंट, ब्लॉक और व्यवसाइक भौनों को बंद कर दिया है घरों में कैद लोगों में कुछ भारतिय परिवार भी हैं, सभी को 27 नवंबर तक घर से बाहर ना निकलने का आदेश जारी किया गया है सभी के घर तक फुट डिलिवरी की जा रही है, तो इस तरह से एक बार फिर से चीन में कुरोना वैरस की वज़ा से हाहाकार मचा हुआ है सरदी के मौसम आते ही कुरोना के मौमलों में तेजी देखी जाती है हाला कि ऐसा सिर्फ चीन में ही नहीं है, बलकि भारत में भी ऐसा होता है इसलिए कोई भिला पर वाही आपके लिए घातक साबित हो सकता है झालिए कि बंद के लड़ में तेखी जाए में ही हाँ झाल झाल झाल